आज हम बनाएंगे crispy baby corn chilli. Hotel और रेस्टोरेंट में कैसे बनाए जाते हैं उसी तरीके से आज हम बताने वाले हैं। ये starter recipe है और इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आयशा, आप सभी का welcome है cooking with ApS में। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो like, share और subscribe ज़रूर कीजिए। सबसे पहले हमने यहाँ पर baby corn ले लिया है, ये 200 ग्राम है। इसे आप आसानी से ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, लेकिन अब हर जगह पर सुपरमार्केट में भी मिल जाता है, मॉल में भी आपको ये आसानी से मिल जाएगा। सबसे पहले इसे धुल लेना है। धुलने के बाद अच्छे से इसका पानी निकल जाए, उसके बाद क्या करेंगे कि इसे कट कर लेंगे। जिस तरीके से मैं कट कर रही हूँ, थोड़ा तिरछा कटिंग करना है। होटल रेस्टोरेंट में इसी तरीके से काटा जाता है, तो सभी को काट लेना है। इसे हाफ इंच इतना हमने मोटा कट कर लिया है। अब अगला स्टेप देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बर्तन में पानी ले लिया है। इसमें अच्छे से उबाल आने के बाद इसमें baby corn डालना है। baby corn का अंदर का जो पार्ट होता है थोड़ा सा हार्ड होता है। एक बार अगर हम उबाल लेते हैं तो काफ़ी अंदर से सॉफ्ट हो जाता है। तो सभी को डालने के बाद सिर्फ एक उबाल आने देना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक उबाल जैसे आए वैसे आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसे स्ट्रेनर से छान लेना है। मिक्सिंग बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसे अच्छे तरीके से ठंडा कर लेना है, ये गर्म बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च, कश्मीरी मिर्च एक छोटी चम्मच, नमक पसंद के मुताबिक, आधी छोटी चम्मच हमने लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। इसे हम थोड़ा सा स्पाइसी बनाने वाले हैं। अगर आपको स्पाइसी पसंद नहीं है तो आप लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल ना करें। अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेना है। इसे हाथों से मिक्स नहीं करना है, चम्मच से हल्के हाथों से मिक्स करना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट का पाउडर। दो बड़ा चम्मच ऐड करना है। उसके बाद एक चम्मच चावल का आटा, जो हमारे baby corn को और भी ज़्यादा क्रिस्पी कर देगा। और इसे हम टॉस करेंगे, मतलब इसे हाथों से उछाल कर मिक्स करेंगे। अगर इसे हम हाथ से मिक्स कर लेते हैं तो ये इतना ज़्यादा क्रिस्पी नहीं बनेगा। बॉटम में थोड़ा सा चिपका हुआ है कॉर्नफ्लोर और चावल का आटा, तो चम्मच से हम नीचे से ऊपर कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। ये तैयार हो गया है, तो इसे हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे तेल गरम करने के लिए हमने पहले से रख दिया था। तेल हाई फ्लेम पर हमने अच्छे से गरम कर लिया है। उसके बाद इसमें baby corn डाल दिया है, लेकिन इसे डालने के बाद आपको हिलाना नहीं है, कोई भी चम्मच नहीं लगाना है 15 से 20 सेकंड के लिए। उसके बाद आपको चम्मच लगाना है। इसे डालते ही अगर हम चम्मच लगा देते हैं तो हमारा baby corn में जो भी कोटिंग है वो अलग हो जाता है और इस वजह से हमारा baby corn क्रिस्पी नहीं बन पाता है। तो जैसे कलर चेंज हो वैसे आपको फ्लेम को थोड़ा सा कम कर देना है, वरना हाई फ्लेम पर ऊपर में कलर आ जाता है, अंदर कच्चा रह जाता है। अगर सारे टिप्स को फॉलो करते हुए घर पर आपने भी इसे बनाया तो बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा आपका baby corn स्टार्टर तैयार होगा। बस इस बात का ख्याल रखना है कि स्टार्टिंग में आपको बहुत ज़्यादा चलाना नहीं होता है, लास्ट में आप चला सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर बहुत प्यारा कलर आ गया है, ये तैयार हो गया है। तो इसे हम निकाल लेंगे।
तो अब इसके लिए हम ग्रेवी तैयार करेंगे। तो चलिए ग्रेवी बना लेते हैं। तो यहाँ पर एक पैन में हमने सिर्फ दो बड़ा चम्मच तेल ऐड किया है। बहुत कम इस्तेमाल होता है, आपको शेक करते हुए चारों तरफ फैला लेना है। इस पॉइंट पर सारा प्रोसेस हाई फ्लेम पर करना है। एक छोटी चम्मच लहसुन, एक छोटी चम्मच अदरक, दो हरी मिर्चें कटी हुई डाल देना है और इसे सौटे कर लेना है। अब इसमें हम बाकी की चीज़ें डाल लेते हैं। जैसे यहाँ पर एक छोटा साइज़ का हमने प्याज लिया है, स्क्वायर में कट कर लिया है। एक छोटा साइज़ का शिमला मिर्च लिया है। फ्लेम को हाई रखना है। हाई फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे। अगर इसे धीमी आंच पर हम पकाते हैं या फ्राई करते हैं तो इसका अपना कलर चला जाता है और ये सब्ज़ी की तरह दिखने लगता है। जब ये फ्राई हो जाए दो मिनट के लिए सौटे करना है। उसके बाद हमने इसमें एक छोटी चम्मच शेजवान सॉस, एक छोटी चम्मच रेड चिली सॉस और आधी छोटी चम्मच हमने विनेगर का इस्तेमाल किया है, यानी वाइट विनेगर हमने इसमें ऐड किया है। अब इसे भी कुछ सेकंड के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स हो गया है। तो यहाँ पर हमने एक छोटी चम्मच कॉर्नफ्लोर और आधा कप हमने पानी ले लिया है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद आपको इस पॉइंट पर डाल देना है। डालने के बाद आपको फ़ौरन मिक्स कर लेना है। कॉर्नफ्लोर से थोड़ी सी ग्रेवी में थिकनेस आती है और जो हमारा baby corn है वो भी काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी रहता है। तो मिक्स करने के बाद इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने एक पिंच फूड कलर भी ऐड कर दिया था, इससे दिखने में ज़्यादा अच्छा लगता है। अब इसमें बाकी चीज़ें ऐड कर लेते हैं, जैसे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च तीखी वाली है, काली मिर्च आधी छोटी चम्मच, फ्रेश लेना है काली मिर्च का पाउडर, पसंद के मुताबिक नमक ऐड कर लेंगे। साथ ही साथ एक चौथाई छोटी चम्मच चाइनीज़ साल्ट हमने ऐड कर दिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालें, वरना आप रहने दें। ये तैयार हो गई है। इस पॉइंट पर फ्लेम को हमने ऑफ कर दिया है और यहाँ पर baby corn डालने से पहले हम इसे एक बार और फ्राई करेंगे। अगर हम दो बार फ्राई करने के बाद baby corn ग्रेवी में डालते हैं तो काफ़ी लंबे टाइम तक क्रिस्पी रहता है। तेल ज़्यादा गर्म होना चाहिए, अच्छे तरीके से गर्म हो उसके बाद आपको baby corn डालना है। डालने के बाद कुछ सेकंड चलाना है, उसके बाद निकाल कर आपको ग्रेवी में डाल देना है। तो ये देखिए, इस पॉइंट पर हमने फ्लेम को ऑन कर लिया है और इसमें डालने के बाद कुछ सेकंड के लिए हम इसे मिक्स कर लेंगे और अच्छे से सौटे कर लेंगे। अगर आप कोई भी पार्टी या फंक्शन के लिए बना रहे हैं तो baby corn को फ्राई करके आप स्टोर कर सकते हैं पहले से। इससे ये होगा कि आपको ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी और जिस वक्त मेहमान आए बस ग्रेवी तैयार कीजिए, baby corn को एक बार फ्राई कीजिए और मिक्स करके सर्व कीजिए। तो ये तैयार हो गया, फ्लेम को हमने ऑफ कर दिया था।
अब यहाँ पर सर्व कर लेंगे। गर्मा गर्म आपको सर्विंग प्लेट में निकालना है और इस पर आप चाहें तो स्प्रिंग अनियन यानी हरा प्याज का पत्ता जो आता है उसे आप काट के डाल दें। यहाँ पर हरा धनिया और हरी मिर्च हमने डाल दिया है। इसे हम बहुत स्पाइसी बनाने वाले हैं और इसे थोड़ा सा और भी अट्रैक्टिव बनाने के लिए हमने सफ़ेद तेल डाल दिया है। तो ये हमारा होटल और रेस्टोरेंट में बनने वाला baby corn chilli तैयार हो गया है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। क्रिस्पी baby corn chilli बनकर रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।